Welcome friends, आज हम लोग जो टेंथ बोर्ड है अपना C.G.bord का, उसमें हम लोग जो अध्याय चौदह है जैविक प्रक्रियाएं प्रजनन वृद्धि एवं परिवर्धन, और हमारा जो पंद्रह चैप्टर है अनुवांशिकी जनकों से संतानों, जो साइंस का एक चैप्टर है, इसको आज हम लोग अच्छे से देखेंगे। और मैंने पास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर से एनालाइज किया है कि इसमें से केवल दो ही टॉपिक हैं जिसके ऊपर से क्वेश्चन आते हैं, तो आज हम लोग उस दोनों टॉपिक को बहुत अच्छे से समझेंगे। और आप हो सके तो इसको हर चीज़ को याद करने की कोशिश कीजिएगा और कम से कम सुने रहिएगा, जिससे आप एग्ज़ाम में आए हुए क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। और ये दो ही टॉपिक है जिसके ऊपर से क्वेश्चन आते हैं। इस चैप्टर से एक नंबर, तीन नंबर और छः नंबर के क्वेश्चन आते हैं, तो इनमें से ये दो टॉपिक है जो ज़्यादातर इंक्लूडेड होते हैं। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। प्रजनन, वृद्धि एवं परिवर्धन, ये क्या है? जैविक प्रक्रिया है। अब क्या है, देखिए इस चीज़ को अच्छे से सुने रहिए क्योंकि आपको काम आएगा। जैविक प्रक्रियाएं अर्थात तो सजीवों में होने वाली प्रक्रिया को हम लोग जैविक प्रक्रिया बोलते हैं। सजीव अर्थात जैसे कि देखिए सजीव पादप हो गए, पौधे हो गए, हम सजीव हैं, और हवा, मिट्टी, धूल, पानी, ये सब क्या है? निर्जीव है। तो हम लोग जैविक प्रक्रिया मतलब सजीवों में होने वाली प्रक्रियाओं को देखेंगे। तो जी-, जीवों में कौन सी प्रक्रिया होती है? प्रजनन। प्र-, प्रजनन की प्रक्रिया होती है संतति उत्पन्न के लिए। फिर दूसरा होता है अपना वृद्धि, मतलब उस जैसे हमारा शरीर है वो बढ़ता है, उसमें हाथ बढ़ता है, पैर बढ़ता है, सारा वो सब वृद्धि कहलाएगा। और जो अपना परिवर्धन शब्द है, ये परिवर्धन का अर्थ स्पेशली कि जो संपूर्ण वृद्धि है ना पूरे शरीर की, उसको हम लोग परिवर्धन बोलते हैं। इन सब के टॉपिक के ऊपर से ही इसका अर्थ क्या होता है, इसकी परिभाषा आपको आनी चाहिए, तो इसके ऊपर से भी क्वेश्चन आता है। तो ये चीज़ आप यहाँ मैंने एक अच्छा सा नोट बना के रखा है, यहाँ से आप देख सकते हैं। तो यहाँ देखिए क्या है, प्रजनन अर्थात होता है संतति निर्माण हेतु नर व मादा के मिलन की प्रक्रिया को हम लोग क्या बोलते हैं? प्रजनन बोलते हैं। उनको बच्चे पैदा करने हैं जीवों को, तो उसमें नर और मादा दोनों को जो मिलने का प्रोसेस रहता है उसको प्रजनन बोलते हैं। अब प्रजनन के फलस्वरूप क्या होता है? निषेचन। अब निषेचन का अर्थ समझिए, नर से नर क्या निकालता है? नर युग्मक, और मादा क्या निकालेगा? मादा युग्मक। तो देखिए नर युग्मक व मादा युग्मक के संलयन को हम लोग क्या बोलते हैं? निषेचन बोलते हैं। निषेचन समझ में आ गया, प्रजनन और निषेचन आपको समझ में आ चुका है। निषेचन नर युग्मक शुक्राणु व मादा युग्मक अंडाणु का संलयन क्या कहलाता है आपका? निषेचन कहलाता है। आप इसको थोड़ा बढ़ा चढ़ा के अच्छे शब्दों में लिख दीजिएगा। अब उसके बाद देखिए, अब आता है हमारा एक वर्ड है वृद्धि और परिवर्धन, इन दोनों में आपको अंतर जानना जरूरी है। तो देखिए परिवर्धन का अर्थ क्या होता है? परिवर्धन मतलब कि जीव के शरीर की संपूर्ण वृद्धि, की पूरे शरीर में जो भी वृद्धि हो रहा है उसको हम लोग परिवर्धन बोलेंगे। और वृद्धि मतलब उसका किसी एक लक्षण के ऊपर, जैसे उसका हाथ है तो केवल हाथ कैसे बढ़ रहा है वो हो गया, पैर है तो पैर के ऊपर ही केवल वृद्धि हो गया। तो ये चीज़ वृद्धि है और ये परिवर्धन है कि अगर उसके पूरे शरीर में वृद्धि हो रही है तो पूरे शरीर का एनालाइज करके वृद्धि को हम लोग परिवर्धन बोलते हैं।
तब इस चैप्टर में जो दो टॉपिक है उनमें से एक टॉपिक है अपना माहवारी चक्र, जिसके ऊपर से तीन नंबर का क्वेश्चन आता है। तीन नंबर और छः नंबर वाले क्वेश्चन में माहवारी चक्र को पूछा जाता है। मैं इस माहवारी चक्र को अब आपको समझाने जा रहा हूँ। देखिए माहवारी चक्र में क्या होता है उसको हम लोग इस डायग्राम के द्वारा समझने की कोशिश करते हैं। ये है अपना, ये मादा जनन तंत्र का चित्र है, जिसमें क्या हो रहा है, यहाँ देखिए ये आपको रेड रंग का एक स्ट्रक्चर दिख रहा है, जिस जो क्या है अपना अंडाणु है। अंडाणु के मोचन से पहले क्या होता है, ये बनना शुरू होता है, ठीक है, गर्भाशय का अंतः दीवार। अब जैसे ही ये अंडाणु मुक्त होता है तो थोड़ा गाढ़ा हो जाता है, और ये मुक्त होकर जब ये नली नली में आ जाता है, डिम्बवाहिनी नली में, तब तक ये और गाढ़ा हो जाता है। और फिर कुछ दिन पश्चात ना, कुछ देर पश्चात अगर ये निषेचन नहीं हुआ तो क्या होता है, इसका अंतः जो भित्ति बना था वो और साथ साथ ये अंडाणु दोनों के दोनों अनिषेचित अंडाणु दोनों टूट के गिरने लगते हैं। देखिए क्या हो रहा है यहाँ, यहाँ दो सिचुएशन है, अंडाणु मुक्त हुआ तो दो सिचुएशन होती है। ये दूसरा चित्र क्या बता रहा है, यहाँ अंडाणु मुक्त हुआ तो अगर यहाँ निषेचन होगा तो दूसरी प्रक्रिया होगा, बच्चा बनेगा, वो बच्चा यहाँ आकर के गर्भाशय की अंतःभित्ति में अध्यारोपित हो जाएगा, इसके ऊपर धंस जाएगा और क्या अपरा का निर्माण करके वो बच्चे को बड़ा करेंगे, परिवर्धन होगा बच्चे का। लेकिन अगर मान लीजिए कि यहाँ शुक्राणु नहीं आया और अंडाणु केवल ऐसा का ऐसा ही है, तो अब ये क्या करेगा, अब ये ना रिटर्न आ जाएगा अपने यहाँ पे गर्भाशय में, और गर्भाशय में जो अंतःभित्ति तैयार हुई थी जो भ्रूण को पालने के लिए, वो भित्ति और ये अनिषेचित अंडाणु दोनों क्या करते हैं, ये टूट करना गिरने लगते हैं, योनि से बाहर निकलने लगते हैं। इसी चीज़ को हम लोग माहवारी बोलते हैं, आई मीन्स इसको रजोधर्म बोलते हैं। तो ये जो रजोधर्म है ना, तो ये रजोधर्म का जो प्रक्रिया है ना, उसको हम लोग माहवारी चक्र बोलते हैं। तो रजोधर्म आपको समझ में आ गया किस प्रकार अंडाणु मुक्त होता है, गर्भाशय की अंतःभित्ति टूट करके गिरती है, ये क्या है, रजोधर्म। तो चलिए देखिए रजोधर्म का ये एक छोटा सा आपको ये स्टेटमेंट दिख रहा है, इसको चलिए पढ़ लेते हैं। अनिषेचित अंड, ये हो गया अनिषेचित अंड व गर्भाशय अंतःभित्ति का टूटने के पश्चात रक्त रूप में योनि से बाहर आना क्या कहलाता है, रजोधर्म कहलाता है। और ये किन में होता है, ये महिलाओं में होता है। और ये जो रजोधर्म की स्थिति है ना ऋतुस्राव की, ये तीन से पाँच दिनों तक चलता है। अगर आप ये तीन पॉइंट बता देते हैं और ये लास्ट का आप डायग्राम बना देते हैं तो आपका तीन का तीन नंबर पूरा मिल जाता है। अब इसके पश्चात ये देख लिया, अगर निषेचन नहीं हुआ तो ये होगा रजोधर्म होगा। अगर निषेचन होता है तो क्या होगा, ये अंडाणु और शुक्राणु मिलकर यहाँ अध्यारोपित हो जाएंगे और अध्यारोपित होकर के भ्रूण का निर्माण करेंगे। और भ्रूण का निर्माण करने के दौरान क्या होता है, एक अपरा नामक झिल्ली का निर्माण होता है, वो आप यहाँ देख सकते हैं। यहाँ देखिए ये एक भ्रूण है, ये एक भ्रूण एक झिल्ली द्वारा घिरा हुआ है, इसके चारों ओर एक झिल्ली आपको दिख रही होगी, ये वाली झिल्ली। तो ये झिल्ली क्या होती है, इसको हम लोग अपरा बोलते हैं। तो देखिए अपरा का अब एक अच्छा सा स्टेटमेंट कि गर्भाशय में स्थित भ्रूण के चारों ओर एक झिल्ली युक्त संरचना अपरा कहलाती है। और ये जो अपरा है ना, इसका कार्य इंपॉर्टेंट है, इसके कार्य के ऊपर से क्वेश्चन आता है, तो आप लोग इसको भी देख लीजिए।
अपरा के कार्य देख लीजिए, भ्रूण को सुरक्षा देना है, भ्रूण को पोषण प्रदान करना है, और तीसरा भ्रूण के अपशिष्ट को शरीर से, भ्रूण के शरीर से बाहर निकालना। ये तीन काम होता है अपरा का। अपरा भ्रूण को सुरक्षा देगा क्योंकि उसके भ्रूण के बाहर में है तो इसलिए सुरक्षा देगा, भ्रूण को पोषण भी प्रदान करेगा और भ्रूण के अपशिष्ट को शरीर से बाहर निकालने का भी काम करेगा। तो ये दो, तो हम लोग ये पहला टॉपिक एक देख लिए। अब इसमें से क्वेश्चन तो आपको जैसा भी क्वेश्चन पूछे, जहाँ भी आपको माहवारी या रजोधर्म जैसा कुछ भी सब मिल जाए ना, तो आपको इस चीज़ का वर्णन कर देना है। ये जो लिखा हुआ स्टेटमेंट है इसको अपने हिसाब से समझ के आप अपने शब्दों में आंसर लिख दीजिएगा, या अगर आप इसका पीडीएफ चाहते हैं तो आपको वो नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से इसका पीडीएफ ले सकते हैं। तो और ये चित्र भी बना दीजिएगा। तो चलिए अब हमारा जो सबसे अंतिम और सबसे इम्पॉर्टेंट है वह है मनुष्य में लिंग का निर्धारण। जैसे देखिए कोई भी बच्चा है जो पेट में है तो उसका लिंग का निर्धारण कैसे होता है कि वो लड़का होगा या लड़की, इस चीज़ को इसके द्वारा अच्छे से समझना है। इसके ऊपर से दो टाइप के क्वेश्चन आते हैं, या तो एक सीधा बोल देगा कि मानव में लिंग निर्धारण को समझाइए, तीन नंबर का क्वेश्चन दे देगा, या ऐसे बोल देगा कि जो महिलाओं को प्रताड़ित किया जाता है कि उनका बच्चा महिला बच्चा हुए, तो इस टाइप का क्वेश्चन देगा, तो उनको प्रताड़ित करना क्यों गलत है ऐसा। तो अब इस चीज़ को हम लोग अच्छे से समझेंगे कि महिलाओं का कोई भी रोल नहीं होता कि बच्चा लड़का हो रहा है या लड़की, इसमें केवल नर का ही रोल होता है। तो इस चीज़ को अब हम लोग देखेंगे। तो मानव में लिंग निर्धारण, देखिए मानव में दो लिंग होते हैं, एक होता है नर और दूसरा होता है मादा। इनमें उपस्थित लैंगिक गुणसूत्र ही लिंग का निर्धारण करते हैं। ये वर्ड याद कर लीजिए, लैंगिक गुणसूत्र ही लिंग का निर्धारण करते हैं। यहाँ आप गुणसूत्र को देख सकते हैं, यहाँ आपको ये गुणसूत्र दिख रहा है, इनमें से एक जोड़ा क्या होता है, ये लिंग गुणसूत्र होता है। यहाँ देख सकते हैं लिंग गुणसूत्र, नर में क्या है एक्स वाई और मादा में एक्स एक्स है। ये क्या है लिंग गुणसूत्र, ठीक। ये वर्ड उपयोग कीजिए, अच्छे अच्छे शब्दों का चयन करके उपयोग कीजिए, जिससे आपको अधिक नंबर मिलने की प्रोबेबिलिटी आपकी बढ़ जाती है और आपको अच्छा नंबर मिलेगा डेफिनेटली। तो चलिए देखते हैं हम, दो लिंग हो गए, नर और मादा लिंग हो गए, और ये लैंगिक गुणसूत्र ही लिंग का निर्धारण करते हैं। तो इन, तो यहाँ देखिए नर व मादा में क्रमशः लैंगिक गुणसूत्र क्या होता है, नर में क्या होगा एक्स वाई व मादा में एक्स एक्स होता है। तो अब देखिए इनके संयोजन के आधार पर ही लिंग का निर्धारण होता है। तो अब यहाँ क्या होगा, यदि एक्स वाई हो तो संतति कैसे होगी, नर होगी, व यदि एक्स एक्स संयोजन हो तो संतति क्या होगी, मादा होगी। तो इसी चीज़ को आपको लिख देना है और साथ में इस चीज़ को समझा देना है। देखिए नर का एक्स वाई और मादा का एक्स एक्स, ये किस प्रकार अब आपस में संयोजन के पश्चात संतति पैदा करते हैं। तो यहाँ देखिए अपने पास दो जनक है, हमारे पास दो जनक है, एक नर और दूसरा मादा, और इन दोनों में कौन कौन से गुणसूत्र है, नर में है एक्स वाई और मादा में है एक्स एक्स गुणसूत्र है। अब इस चीज़ को अच्छे से समझिए, इसके ऊपर क्वेश्चन आता ही है और ये माहवारी चक्र इसके ऊपर क्वेश्चन आता ही है। तो इस चीज़, इस इमेज को अच्छे से समझिए। देखिए यहाँ को क्या हो रहा है, नर का दो गुणसूत्र है, एक एक्स है और दूसरा वाई, और मादा का दो गुणसूत्र है, एक है अपना एक्स और दूसरा है अपना एक्स। तो अब ये दोनों एक्स एक्स और ये दोनों एक्स वाई आपस में मिलते हैं। कैसे मिलेंगे, इसमें का जो एक्स है ये इस एक्स से भी मिल सकता है और इस एक्स से भी मिल सकता है, संभावनाएं हैं, ये दोनों एक्स से मिल सकता है। और ये जो वाई है ना, ये ये भी इस एक्स से मिल सकता है और इस एक्स से भी मिल सकता है, दोनों भी, दोनों से ही मिल सकते हैं। तो अब इस चीज़ को इमेज के रूप में कैसे समझाना है, देखिए ये दोनों दो दो से ही, दोनों से ही मिल सकते हैं संभावना। तो ये जो एक्स है, ये एक्स है नर का, उसमें दो लकीरें निकल रही हैं, और ये वाई है, इसमें भी दो लकीरें, ये एक्स है, इसमें भी दो लकीरें ही निकल रही है, और इस एक्स में भी दो लकीरें ही निकल रही हैं। तो अब देखिए पहला ये जो एक्स है, ये पहला एक्स इस पहले एक्स से मिल रहा है, ये देखिए ये लकीर आ गया और ये लकीर आ गया। अब फिर अब ये जो पहला एक्स है ना, अब ये दूसरी बार में दूसरे एक्स से भी मिल सकता है, तो ये एक लकीर आया है वो अब ये दूसरे लक, दूसरे एक्स से मिल गया। अब इसी प्रकार ये जो वाई है ये एक बार इस एक्स से मिल रहा है और दूसरी बार में इस एक्स से मिलेगा। देखिए ये वाई का एक लकीर आया ये ऐसे, तो ये मिल रहा है दूसरे वाले एक्स से, और ये वाई का ये दूसरा लकीर किससे मिल रहा है, ये पहले वाले एक्स से मिल रहा है। तो इस प्रकार आप समझ सकते हैं कि एक एक्स जो है वो इन दोनों से भी मिल सकता है, एक वाई इन दोनों से भी मिल सकता है। अब इन दोनों का जो मिलन का प्रोसेस है ना, उसी के आधार पर नर और मादा का निर्माण होता है, उसका लिंग का निर्धारण किया जाता है। तो अब देखिए ये हो गया जनक नर मादा लिखना है, फिर आपको संतति लिखना है, जिसमें क्या हो रहा है एक्स और एक्स, देखिए ये एक्स और ये एक्स मिलकर के एक्स एक्स निर्माण किया, तो एक्स एक्स किसका गुणसूत्र होता है, ये होता है मादा का। और यहाँ देखिए यहाँ एक वाई और ये दूसरा एक्स, ये दोनों मिलकर क्या बनाए, ये नर का बनाए एक्स वाई, तो यहाँ नर लिख दिए। उसी प्रकार यहाँ भी मादा गुणसूत्र का आया और यहाँ भी नर गुणसूत्र का आया। तो यहाँ आपके बुक में भी स्पष्ट तौर पे इस चीज़ को बताया गया है। इस चीज़ में देखिए शुक्राणु में एक्स और वाई, यहाँ अंडाणु है उसमें एक्स एक्स रहता है, वो किस प्रकार आपस में मिल रहे हैं। और इसके पश्चात ये चित्र को देख लीजिए, यहाँ एक्स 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 वाई करके किस प्रकार मादा मादा नर नर का संतति का निर्माण हुआ है। इस चीज़ को आप अच्छे से बना सकते हैं। और आपको इसका एक्सप्लेनेशन इसके चित्र के साथ साथ इन शब्दों का भी उपयोग करते हुए करना होगा, तो आप इस नोट को हमारे डिस्क्रिप्शन के लिंक से प्राप्त कर सकते हैं। तो अब ये जो मैं बताया, इससे तो आपका तीन नंबर का क्वेश्चन कवर हो जाएगा, छः नंबर का क्वेश्चन कवर हो जाएगा। स्पेशली यहाँ अगर आपको जानना है तो ये रजोधर्म वाला एक बहुत इंपॉर्टेंट है, दूसरा आपका लिंग निर्धारण इंपॉर्टेंट है। इस पूरा पेज को आप याद कर लीजिए, एकदम रट घुट के कर लीजिए, ये चीज़ आपको बहुत काम आएगा। और चलिए अब आपको मैं एक और बात बताना चाहता हूँ कि अगर आप तो अब इसका तीन नंबर छः नंबर सॉल्व कर लेंगे, लेकिन अब जो बचा एक एक नंबर वाला क्वेश्चन है उसके लिए आपको एक काम करना है, आपको नवबोध प्रबोध किसी का भी गाइड कुंजी ले लेना है और उसके बाद जो उसमें अभ्यास का क्वेश्चन है उस जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है उसको कंप्लीट करना है। और ऑब्जेक्टिव से ही आपका पंद्रह नंबर का क्वेश्चन आता है जो बुक के पीछे दिया हुआ ऑब्जेक्टिव से ही कवर किया जाता है। तो आप ऑब्जेक्टिव को बहुत अच्छे से याद कर लीजिए। अभी जितना समय बचा है उतने में दस बार पंद्रह बार मुश्किल से अस्सी होंगे, अस्सी से सौ होंगे ऑब्जेक्टिव, उतना सबको आपको पूरा कंप्लीट कर लेना है पूरे चैप्टर का, फिर आपका पंद्रह नंबर फिक्स हो जाता है। और मैं तो हूँ आपको तीन और छः नंबर, दो नंबर, पाँच नंबर वाले क्वेश्चन को करवाने के लिए। तो फाइनली तब तक के लिए आप अगर सब चीज़ अगर आपको समझ में आया होगा और अगर आप इसका नोट चाहते हैं डिस्क्रिप्शन से आप इसका नोट डाउनलोड कर लीजिए। अगर आपको सब चीज़ समझ में आया हो तो आप प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कीजिए कि आपके फ्रेंड्स भी इस चीज़ को समझ सकें और वो भी अपना अच्छा परफॉर्मेंस दे सकें। तो फाइनली अच्छे से पढ़ते रहिए and thank you so much for your time.